आप लोग खाना वाना कैसे खाते हैं?
खाना का तीन दिन से खाना नहीं मिला है।
तीन दिन
तीन दिन हो गई खाना खा तीन दिन से।
तीन दिन से।
भूजा में
नमक पानी पीकर।
बिहार का आप तस्वीर देख रहे हैं जो बिहार बाढ़ की स्थिति से अपने आप को बाढ़ में समाहित कर चुका है। ये डुमरिया पंचायत है और नौतन विधानसभा क्षेत्र है जो हम आपको तस्वीरों के माध्यम से दिखाना चाहते हैं। आप चारों तरफ का स्थिति देख सकते हैं। आप देख सकते हैं कि जो घर है पूरा पानी में तब्दील हो चुका है और यहाँ के कुछ लोगों का कहना है कि जो बांध है, जो रिंग बांध जो टूटा है, वो संयंत्र के द्वारा ये तोड़ा गया है, जिसमें कुछ लोगों की संलिप्तता है। खैर वो बात अलग है, लेकिन हम ये जो तस्वीर आपको दिखा रहे हैं एक लोगों का चौंकाने वाला तस्वीर है, दिल दहलाने वाला तस्वीर है, जिसे देखकर आपकी आत्मा और रूह कांप जाएगा कि ये तस्वीर आप देख सकते हैं। आप आगे का भी तस्वीर देख सकते हैं, लोग कैसे पानी में तैरकर अपने घर के तरफ जा रहे हैं, सामान निकाल कर आ रहे हैं और लोगों को, कुछ लोगों का लोग जान भी बचा रहे हैं। कुछ लोग मज़ा लेने आते हैं, बाढ़ का स्थिति सिर्फ देखने आते हैं कि बाढ़ ये हुआ है। लेकिन हम कहना चाहें कि हमारे जो नेता हैं, क्या उनका घर इसमें है? अगर उनका इसमें घर रहता तब इन लोगों का दुख दर्द समझ में आता। हम आपको चारों तरफ का तस्वीर दिखाना चाहते हैं। ये डुमरिया पंचायत और वार्ड नंबर ग्यारह है, जिसका हालात आप देखकर समझ सकते हैं। डर से हम लोग इसमें नाव में हैं, लेकिन हमें डर लग रहा है कि भाई ये लोग जी कैसे रहे हैं। इधर दिखाइए, देखिए काका को कैसे पानी में है और वो भी वहाँ से निकलने की अब सोचना है। धीरे धीरे सभी लोगों को करके यहाँ से निकाला जा रहा है। पखनाहा का डुमरिया पंचायत वार्ड नगर वार्ड नंबर ग्यारह आपको कहता है कि भाई साहब आखिर क्यों, क्या यहाँ के लोग vote नहीं दिए थे नेताजी को? क्या यहाँ के लोग आ, ये आपके क्षेत्र में नहीं आते हैं? ये बेतिया लोकसभा क्षेत्र है जहाँ का स्थिति आप देख सकते हैं। ये पूरा क्षेत्र आप देख सकते हैं जो पानी में एकदम सफ़ेद हो चुका है, जिसे कोई देखने वाला नहीं है, जिसमें हजारों घर जो है पानी में दह चुका है, तब्दील हो चुका है। लोग अपना घर छोड़कर नहर पे, बांध पे इंतज़ार कर रहे हैं कि कोई आएगा हमारी सहायता करेगा। लेकिन यहाँ के बेशर्म नेता और बेशर्म जनप्रतिनिधि, उन्हीं लोगों के कारण ये हालात हुआ है। आखिर सुशासन बाबू की के सरकार में इस तरह का स्थिति होना उनके विभाग पे भी एक सवाल प्रश्नवाचक चिन्ह खड़ा करता है कि आखिर ऐसा क्यों। हम आपको तस्वीर इसलिए दिखा रहे हैं कि अभी तक सब लोग आ रहे थे, कोई पखनाहा वहां से खड़ा होकर दिखाकर चला जा रहा था, लेकिन क्राइम एक्सप्रेस की टीम आपको इस पानी में एक नाव के सहारे आपको घूमकर इस तस्वीरों से आपको रूबरू करा रहे हैं कि हालात आप देख सकते हैं कैसे ये मड़ई गिर रहा है। क्या यहाँ पे हमारे सांसद साहब नहीं आ सकते हैं? सारी चीज़ें हो जाती है, कहीं और जाना होगा तो लोग चले जाएंगे। क्या आप सारी व्यवस्था करके भ्रमण नहीं कर सकते हैं? क्या अपनी जनता को देख नहीं सकते हैं? लेकिन डर नेताओं को यही है कि हम आएंगे तो हमसे सवाल पूछा जाएगा कि आखिर ऐसा क्यों। लेकिन लोगों के जान से खेल रहे हैं लोग।
आप देख सकते हैं लोग अपने छतों पे इंतजार कर रहे हैं कि नाव आएगा, हमें लेकर निकालेगा यहाँ से। तो वहाँ देखिए अनेकों घर जो है पानी में तब्दील हो चुका है। आप यहाँ पे देखिए जो लोग छत पे खड़े हैं, इतना पानी का लेवल बढ़ चुका है कि कभी भी घर ध्वस्त हो सकता है। लोग धीरे धीरे करके यहाँ से निकल रहे हैं, अपने आप को यहाँ से बचाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हमारे नेता जो हैं अभी तक यहाँ नहीं पहुँचे हैं। देखिए जिसमें लोग अनाज रखते हैं, ये पूरा बे-, जिसको बेरी बोला जाता है, ये पानी इसमें पूरा डूब गया है। बेरी
लाई लेकर जाना है घा खाने के लिए। खाने के
लाई लेके जा रहा है घाट वहाँ नहर पर, तो ठीक से जाना, तुम डूब जाएगा यार, बहुत पानी है।
हाँ।
हमको पानी देख के डर रहा, लग रहा है, तुमको डर नहीं लग रहा है?
नहीं नहीं।
हैं? क्या नाम है भैया आप?
असरफी यादव।
असरफी यादव। आपका घर यहीं पे है?
जी, बगल में सामने है।
तो पूरा डूब गया है पानी में।
पूरा डूब गया पानी में ना।
हाँ, वैसे आप लोग रह रहे हैं,
और पानी में ऐसे छाती पर डांट पर देख ही रहा है, सामने जा रहे हैं, जनता का पीछ नहीं है, संसद आता है ना विधायक आता है, नहीं मुखिया नहीं।
कोई नहीं आया है। क्या कहना चाहेंगे आप सरकार से?
हम तो सरकार से कहते हैं, भ्रष्टाचार वाले ये सब नेता को भगा देना चाहिए, अच्छे काम विकास करने वाले टिकट देना चाहिए।
हाँ, भाभी आप क्या कहिएगा सरकार से?
हम तो ये कहते हैं, ये जो भी बोले हैं।
क्या माने ये जो कहेंगे वो कहिएगा, आपका अधिकार नहीं है।
हाँ, वो तो हमको कौन अधिकार है?
क्या है, नारी शक्ति का पूरा अधिकार है।
ना नारी बोलो बोली बोली चाची बोली।
कुछ बोलिएगा, इधर आइए, इधर आइए, इधर आइए। ये पानी में आप लोग महिला होकर पूरा घूम रहे हैं, हाँ?
आ तो क्या करे, नेता के vote देवाता सब कुछ होता, नेता कथी करता रहन?
नेताजी से vote के समय में तो लोग हाथ जोड़ के vote मांगता है,
हाँ
हाँ हाँ, तो हाँ, हाथ जोड़ के माफी
हैं?
मांगता है लोग।
मांगता तो।
देखिए कितनी दर्द भरी चीजें हैं। आप लोग खाना वाना कैसे खाते हैं?
खाना का तीन दिन से खाना नहीं मिला है।
का खाना? तीन दिन से खाते हैं।
तीन दिन हो गइल खाना खात, तीन दिन से
तीन दिन से।
तीन दिन से भूजा में खरीद पानी और भूजा खरीद
नमक पानी पीकर, चिवड़ा पानी पी के प्राण जिया तक से
नल तो नहीं है नल
nitish kumar से आप लोग क्या कहिएगा?
का कही
nitish kumar के से यही कहेंगे हम तो जल्द से जल्द राहत मिले, विकास के काम करे लोग के।
हाँ,
यहाँ कोई न सीएम न डीएम कोई नहीं आ रहा है, कोई जैसे कोई नहीं आया है।
हाँ, संजय जायसवाल, नारायण शाह जी
कोई इधर आईबे नहीं किया है।
कोई vote के लिए आएंगे, एगो लकड़ी एगो vote नारायण सर मांगने आते हैं,
ना कोई।
हाँ,
कहेंगे एगो लकड़ी एगो vote दे दीजिए।
अच्छा,
जब का सरकार दूसरे का होता है तो कहते हैं हमारा सरकार नहीं है, जब सरकार है तो कभी झांकने नहीं आते हैं।
ये तस्वीर हम आपको इस पानी के पानी में आकर आपको दिखा रहे हैं, उन लोगों से बात भी किए हैं कि आप भी देखिए और समझिए। और हमारे जो भी नेता हैं उनसे सवाल है कि आखिर ऐसा क्यों? आपके हर कार्य पे हम प्रश्नवाचक चिन्ह खड़ा करते हैं और क्राइम एक्सप्रेस की टीम आपके हर काम पे प्रश्नवाचक चिन्ह खड़ा करती है कि इससे बड़ा दर्द कहीं हो नहीं सकता है, इससे बड़ा दिक्कत कहीं नहीं हो सकता है। क्या आपके नज़रों पे क्या बंधा हुआ है कि आपको ये दर्द दिखता नहीं है? क्या जो लोग, जो औरतें जो आपको vote दी है वो गला भर पानी में निकल रही हैं यहाँ से और कह रहा है लोग कि हम यहाँ पे भूजा खाकर तीन दिन से भूखे हैं, कोई पूछने नहीं आया, कोई कुछ देने नहीं आया। बताइए ये कितने शर्म की बात है कि इस तरह का हालात है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, वहाँ देखिए, चलिए हम उनसे बात कर, देखिए कैसे जो है अपने घर के सामान को लोग एक नाव में जो निकाल कर लोग बांध पे लेके जा रहे हैं। तस्वीर देख रहे हैं हम, एक नाव में से दूसरे नाव में आए हैं। ये लोग बेचारे अपने घर के सामान को नाव में रखकर बांध पे ले जा रहे हैं। नाव किसका है?
ना हो।
बुलेट यादव।
माने किसी लोगों का है ना?
हाँ लोग के हाँ।
जी जी
कोई नेता विधायक नहीं ना दिया है,
ना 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 ना
जी, कोई
हैं?
नेता
कोई सहयोग नहीं ना किया है।
नेता विधायक नहीं दिए हैं ना, कोई सहयोग आज तक नहीं किए हैं।
ना।
ये लोग अपने स्वेच्छा से, अपने अनुसार से सारी चीज़ों का व्यवस्था करके आप देख सकते हैं, एक घर है जो पूरा पानी लगा हुआ है, आप देख सकते हैं पूरा पानी में डूब चुका है। घर कब गिर जाएगा उसका कोई ठिकाना नहीं है। कोई नेता विधायक आया था?
नहीं नहीं।
है? पानी में क्या कैसे खाना वाना खाते हैं आप लोग? बहुत दिक्कत से।
बहुत दिक्कत से, बहुत दिक्कत से भैया।
अभी तक आप लोग खाना खाया बाबू?
नहीं।
है ना? हाँ, तू हो?
अभी तक इस समय हो गया, खाना बनाने का कोई साधन नहीं है भैया,
नहीं।
हाँ, अच्छा, कोई नेता विधायक द्वारा कोई सहायता दिया जा रहा
क्या करें? अब अभी कोई सहायता नहीं मिला है।
है?
कोई नहीं सहायता दिया है ना ना।
कोई नहीं सहायता दिया है। क्या कहिएगा आप लोग सरकार से?
सरकार से क्या करे सर हाँ,
सरकार से तो यही गुहार करेंगे कि कुछ मिले हम लोगों को, कुछ सहायता मिले।
हाँ। इन तस्वीरों को देखकर हमारे जो भी जनप्रतिनिधि हैं यहाँ के, सबसे हमारा सवाल है कि आखिर ऐसा क्यों, क्यों आप लोगों के आंखों पे पट्टी बन चुकी है? vote के समय में आप हाथ जोड़ते हैं, भैया दादा चाचा चाची दादा दादी सब करते हैं, क्या इस समय में आपके आंखों में क्या हो गया है?
आ, आज
क्या आपके आंख से दिखता नहीं है ये तस्वीर?
आज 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 पाँच रोज हो गया, आज पाँच रोज हो गया भैया ये बाढ़ में हम लोगों को मरते हुए।
क्या ये पखनाहा डुमरिया जो पंचायत है आपको नज़र नहीं आता है? कितना दिन हो गया?
कोई आदमी छानी पर बैठा है, को, कोई घरों में, कई बहुत परेशानी से कट रहा है।
तेरे लोग जो है रोजमर्रा की ज़िंदगी जीते हैं, यानी रोज कमाने और खाने वाले लोग हैं। आप सोच सकते हैं कि उनका दर्द क्या हो सकता है, कैसे इस बाढ़ में वो जीवन यापन कर रहे हैं। कोई खोजने पूछने वाला नहीं है, लेकिन सब लोग सिर्फ बेशर्मी से आते हैं और इसका मज़ा लेते हैं बाढ़ का कि बहुत बाढ़ आइल बा हैं। देखिए यहाँ पे सामान लदा रहा है उधर से निकाल कर हैं।
यही पर नहीं
तो भाई साहब बहुत पानी घुस गया अंदर,
बहुत पानी है जी, बहुत पानी है,
घर में डार भर पानी है भैया जी।
डाँड़ पर पानी है।
तो ये हालात है। खैर जो भी है, लेकिन ये तस्वीरें आपको जवाब देगी, ये जनता आपको जवाब देगी कि सिर्फ सत्ता के सरताज अपने ऊपर सिरमौर पहन लेने से आप जनता का आ, मसीहा नहीं होते हैं।
मसीहा बनने के लिए ये वक्त है, ये दर्द भरी जो तस्वीर आप हम आपको दिखा रहे हैं, ये समय है उन लोगों को आकर सहायता करने का। आज पानी में ढुक कर आपको बता रहे हैं कि नेताओं में कितनी सच्चाई है, क्या वो उन्हें आँख से वो अंधा है या उन्हें दिखता है। ये तस्वीर के माध्यम से हम आपको दिखाना चाहेंगे और आपको बताना है कि उनके उनके आँख से दिखता है कि नहीं। आप देखिए, हम यहाँ का भी तस्वीर हम आपको दिखाना चाहेंगे। ये देखिए, मड़ई के ऊपर तक पानी हो गया, पूरा एकदम उसका गला घोट रहा है और चारों तरफ का आप तस्वीर देख सकते हैं क्या स्थिति है यहाँ का। आप इधर का भी स्थिति देख सकते हैं किस तरीके से हमारे नेता जो हैं सिर्फ पैसे का बंदरबाट करते हैं, सरकार भी पैसे का बंदरबाट करती है। लेकिन हम आपको बताना चाहेंगे, क्या गुजरात में बाढ़ नहीं आता था? क्या यहाँ डैम की व्यवस्था नहीं हो सकती है जिससे लोगों को बचाया जा सकता है? रिंग बांध टूटा, चंपारण तटबंध जो है उसके बीच में हम आपको पानी में घुस कर यहाँ का तस्वीर दिखा रहे हैं कि रिंग बांध टूटने के बाद चंपारण तटबंध इधर आगे है, वो भी खतरे की निशानी पे है। वो कब टूट जाएगा उसका कोई ठिकाना नहीं है। अगर चंपारण तटबंध टूटा तो सांसद, विधायक, इधर जो भी है जनता के साथ तो वो लोग भी जाएंगे, इस बाढ़ में वो लोग भी दह जाएंगे और मोतिहारी का कुछ क्षेत्र भी इस पानी का आ, मुरीद हो जाएगा, इस पानी में डूब जाएगा, लोग मर जाएंगे। यहाँ पे लोग घुट घुट कर जी रहे हैं। हम आपको दिखाए हैं तस्वीरों में किस तरीके से लोग कोई सामान निकाल रहा है, कोई छत पे इंतज़ार कर रहा है, कोई हमारा गांव का कोई भाई जवार का आएगा जो हमको इस पानी से निकालेगा। आप चारों तरफ का स्थिति देख सकते हैं। ये तस्वीर है नौतन विधानसभा क्षेत्र का जो हम आपको तस्वीरों के माध्यम से दिखाना चाहते हैं। और जिस गांव में लोग रहते थे, जहां अपना बाल परिवार दुकान सब लोग चलाते थे, आज उन लोगों का वो लोग घर से बेघर हो चुके हैं, जिन्हें कोई देखने वाला नहीं है। लोग कैसे जीते हैं, खाते हैं, रहते हैं, हम आपको सब बात करके दिखाए हैं। लेकिन इस पानी में हम नाव में बैठे हैं, लेकिन हमें भी डर लग रहा है कहीं ये नाव डूब नहीं जाए, हमारा क्या होगा। लेकिन इस नाव के सहारे आप देखिए, ये छोटे छोटे बच्चे हमारे दोनों बगल में, इधर आ जाओ बाबू, उधर गिरना मत भाई, नहीं तो हमारे ऊपर केस हो जाएगा। क्या नाम है तुम्हारा?
सच्चिदानंद कुमार।
सच्चिदानंद बाबू, ये पानी में कैसे रह रहा है यार? आए?
बहुत सब बंद है।
पढ़ाई लिखाई सब ठप, आए? हमें स्कूलर लगा पनिया में
ना उधर था।
उधर था, वो डूब गई बका। आए ए बाबू, स्कूल डूब गई पानी में।
ना पानी हाँ।
तो देखिए, शिक्षक लोग, शिक्षा को लेकर अभी पूरा बवाल मचा था कुछ दिन पहले, के के पाठक आए, के के पाठक आए, के के पाठक आए। अब कौन पाठक आए? देखिए बाढ़ पाठक आए। पानी देख रहे हैं, हम आपको ये पानी दिखाना चाहेंगे, लेकिन ये पानी nitish kumar के घर में भी जाना चाहिए, यानी यही पानी सांसद डॉक्टर संजय जायसवाल जी के घर भी जाना चाहिए, नारायण शाह जी के भी घर जाना चाहिए, यहाँ के जो भी जनप्रतिनिधि है उनके घर भी ये पानी जाना चाहिए। क्यों जाना चाहिए भाई? क्या ये लोग किस तरह से जी रहे हैं आपको नहीं शर्म आता है? हाँ, क्या आपको नज़रों से नहीं दिखता है कि इनके लिए वो व्यवस्था किया जाए? भाई कहा जाता है कि आग पानी किसी के बस में नहीं है, लेकिन उसके आने से पहले आप तो व्यवस्था का कुछ कोशिश किया जा सकता है। यहाँ पे देखिए हजारों घर जो है पानी में तब्दील हो चुका है। हम आपको बांध का भी तस्वीर दिखाएंगे कि लोग कैसे जी रहे हैं और रह रहे हैं।